तो बच्चो अब तक हम तीन कोस्टन कर चुके हैं एक्ससाइज 6.1 ठीक है तो इसके और तीन कोस्टन हैं वो हम आज इस लेक्चर में का रहें वाले हैं ठीक है देखो हमारा जो तीसरा कॉस्टन है इस फूर्थ कॉस्टन जो है फूर्थ कॉस्टन जो है इस गिवन धैट x plus y is equal to w plus z ब्रूद एक्स पॉलस वाई ये एंगल और ये एंगल X plus Y किसके बदाबर है W plus Z it is given ठीक है आपको यह साबित करना है A O B जो है A O B it is a lying ठीक है बड़ा सा बड़ा आसन सा प्रूफ है solution ठीक है देखो O C जो है O C एक रे है मान लेजिए यहां कुछ नहीं है और बस इसकी तरफ जान दो ठीक है O C जो है it stands on A B O C stands on A B ठीक है नहीं now using unilinear mere axiom therefore X plus Y plus X is equal to 180 degree और हम लिख सकते है X plus Y is equal to 180 degree है ठीक है okay call this equation first अब आते हैं यहां इस रे की तरह ठीक है भूल जाओ आप इस चीज़ को भूल जाओ आप इस चीज़ को ठीक है also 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 O D जो O D यह भी एक रे है it stands on A B also O D stands on AB again using linear pair axiom therefore W plus Z W plus Z is equal to 180 degree call this equation second अब इस चीज़ को यह इस चीज़ को ठीक है हमें फुर्स्ट एड सेकंड वी ओट है देखो हमें क्या मिलेगा एड करने से हमें क्या मिलेगा ठीक है एक्स पुलस वाई वाई पुलस डब्ले पुलस जाड किसके बराबर है 180 डिग्री पुलस 180 डिग्री ठीक है एक्स पुलस देखो एक्स पुलस वाई जो है यहां पर याद रखो यहां भी दिया रखो एक्स पुलस वाई जो है एक्स पुलस वाई एक्स पुलस वाई किसके बराबर है डब्ले पुलस जाड इट इस गिवन तो मैं यहां एक्स पुलस वाई को चेंज करता हूँ वाई प 2W plus Z, ठीक है, plus W plus Z is equal to 360 degree, ठीक है, बड़ा आसान सा प्रूफ है, implies, देखो, 2W plus 2Z is equal to 360 degree, ठीक है, implies 2W plus Z कौन कामन लेते हैं, 360 degree implies W plus Z is equal to 360 degree divided by 2 ठीक है implies W plus Z is equal to 180 degree देखो हमें क्या मिला यहां पर W plus Z किसके बराबर आ रहा है 180 degree अब इसकी तरफ देखो फिगर की तरफ हमें यहां मिल रहा है W plus Z किसके बराबर 180 degree यह कब मुमकिन है यह तब मुमकिन है जब A B एक secret line हो ठीक है देखो तब therefore क्या मैं यह कह सकता हूँ therefore A O B A O B is a line क्यों लाइन है क्योंकि यह जो linear pair बना रहा है किस line पर बना रहा है A B पर that is why A O B is a straight line यही तो प्रूब कर रहा है था प्रूब एट A O B is a line line हो यहां सेंब बात अब देखो question number five है P O Q is a line क्यों है देखो P O Q एक line कोई शक नहीं है ठीक है रे O R is perpendicular to line P Q यह जो रे O R है यह ठीक है it is perpendicular to P Q ठीक है it is perpendicular to P Q O S is another ray O S और एक रे है lying between किन के दर किन rays के दर मिया है यह lying between rays O P and O R यह जो और एक रे O S है it lies between the rays O P and O R ठीक है आपको क्या prove करना है you have to prove that angle R O S यह R O S कहां है यह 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 वाला angle R O S is equal to half of angle Q O S Q O S minus angle P O S P O S यह थोड़ा इसमें थोड़ी मेहनत है इस question में मेहनत है लेकिन सबसे आसान question है अब देखो prove की तरफ आते हैं देखो मैं पहले लिपोंगा देखो angle P O R जो है देखो we have बड़ा आसान सा prove है we have angle P O R angle P O R जो है और दूसरा हिसा रोज़ा है it is equal to 90 degree कोई शक नहीं क्योंकि यह perpendicular है और इस पर perpendicular है ठीक है okay implies angle P O R जो है P O R ठीक है इनके इस angle के बीच में O S ray गुजर रही है जो कि इस P O R को दो हिस्सों में बाट रहा है ठीक है एक हिसा P O S है और दूसरा हिसा R O S है ठीक है तो फिर मैं लिख सकता हूँ P O R के बदली implies angle R O S plus angle R O S plus angle P O S angle P O S is equal to 90 degree we call this equation first ठीक है अब आजाओ देखो अब आजाओ इस पे यह जो O S है छोड़ो इसको माल लिजए यह यह यहां पे नहीं है अब जो O S है इट लाइज अन पी क्यों also ऑलस आजाओ OS status on PQ therefore by linear pair axiom angle POS plus angle QOS angle QOS is equal to 180 degree ठेक है? ओके बैजनी मैं र pair axiom implies देखो यहाँ पे जो equation first है ROS plus angle POS is equal to 90 degree मैं चाहता हूँ कि इस equation को मैं इस में इस्तिमाग करो ठेक है? बागी कोई साहरा नहीं है मेरे पास ठेक है? मैं चाहता हूँ जो यह equation first है मैं चाहता हूँ कि इसको इस में इस्तिमाग करो आपको लगता है कहीं पे गुंजाइश है? अगर मैं इस तरह से देखो तो गुंजाइश कहीं नहीं मिलते हैं लेकिन गुंजाइश निकालनी पड़ेगी ठेक है? देखो कैसे निकालता हूँ इंपलाइश एंगल पी ओ एस पुलस एंगल क्यू ओ एस इस इकोड़र यह जो 180 डिगरी है क्या मैं इसको लेख सकता हूँ टू इंटू 90 क्या मैं लेख सकता हूँ तू 90 जार 180 डिगरी ठेक है? एंपलाइश अब देखो एंपलाइश एंगल पी ओ एस पुलस एंगल क्यू ओ एस इस इकोल टू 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 अब देखो टू अब टू एस तू एस जो टू इंटू 90 है तू को ऐसे ही रखो 90 के बद्ले यहां पर 90 आ रहा है उस टीक्वेश में अब 90 के बद्ले आप यह लिखो पार ओ एस पुलस पी ओ एस इस एकोल टू यहां पे नहीं आ सकता है यह अब यहां पी नहीं आएगा यह अब देखो यहां पे लिखता हूँ अब देखो एंगल पी ओ एस पुलस एंगल क्यू ओ एस इस इकोल टू आइस नैंटी नैंटी के बद्ले के मैं यहां लिखता हूँ एंगल और ओ एस ठीक है पुलस एंगल पी ओ एस पी ओ एस लेकिन मैं यहां लिखूँगा बिकाज मैं यहां लाजिक साथ में लिखूँगा बिकाज बाई यूजिंग इक्वेशन फॉस्ट मैंने पहली इक्वेशन इस्तिमाल किया तो लो करो एंपलाइस हमें यह प्रू कर रहा है इसको आप गोल में रखो ठीक है अब देखो एंगल पी ओ एस पुलस एंगल क्यू ओ एस इस इक्वल टो टो आइस एंगल आर ओ एस पुलस टो पी ओ एस मैंने टू से इसको मार्टिपल किया ठीक है अब देखो एंपलाइस देखो यह जो हमें निकाला है आर ओ एस आर ओ एस हमें यहां मिर रहा है यह जो टो आइस एंगल पी ओ एस है इसको मैं ट्रानसवा करता हूं लेट एंट साइड टीक है अगल पी ओ एस पुलस क्यो एस मैंने सांगल पी ओ हैस इस एकल हो हैस एनगल और ऊस कोई शक कुल सक है डेन देखू एंगल पी ओ हैस मार्ट पी ओस माइनस माइनस हो जाएगा स्था एगल फू अनल धानल क्यू ओ त्यक्ष Dieब किया रहेhtगा इसमें से एक बहेगा तो कया रहेगा एंगल POS is equal to twice angle ROS, खेक है? मुझे बस एंगल ROS चाहिए, लेकिन इस एंगल ROS के सामिन ही क्या है? एंगल POS divided by 2 is equal to angle ROS, खेक है? क्या मैं लिख सकता हूँ इंगल ROS, खेक है? क्या मैं लिख सकता हूँ इंगल ROS, क्या मैं और लिख सकता हूँ इंगल ROS is equal to angle QOS minus angle POS divided by 2, this can be further written as ROS is equal to 1 by 2 and 2, angle QOS minus angle POS, यही तो प्रूव करना था, इस question मैं, देखो, हो गया है यह question मैं, ओके? now coming to the sickest question, अब देखो sickest question क्या कह रहा है, given that angle X, Y, Z is equal to 64 degree, आपके पास एक angle है, ठीक है? X, Y, Z which is equal to 64 degree, ठीक है? and X, Y is producer, इसमें से X, Y जो है line, रहे, इसको produce किया जाता है, ठीक है? to the point P, कहां तक? point P तक, ठीक है, draw a figure from the given information, इस information के मुदादिक आप इस figure को draw केजिए, देखो, यह है, X, Y, Z, it is equal to 64 degree, ठीक है? अब क्या है? X, Y, जो है, it is producer to point P, इसको हम produce करेंगे, कहां तक? point P तक, ठीक है, यह हो गया, इसकी जो information है, इस information के मुदाए के हमने figure draw की, ठीक है? इसकी बाद, यह क्या कहरा है, एक ray Y, Q, एक ray आरी है, Y, Q से, यहां से, Y, C, Y, Q से, तो कहां जाएगी है, bisectus the angle Z, Y, P, यह Z, Y, P क्या है? Z, Y, P, यह जो angle Z, Y, P है, angle Z, Y, P, एक ray Y, Q, इसको bisect कर रहा है, bisect का मतलब इसको दो equal angles में तक्सिम कर रहा है, Y, Q is a ray, which bisectus Z, Y, P, into two equal angles, देखो, यह है, Y, Q, it is Y, Q, ठीक है, इसका मतलब यह हुआ, यह angle और यह angle यह बराबर होंगे, क्यों? Y, Q, angle bisector है, किसका? Z, Y, P, इस Y को में यहां लिखता हूँ, ठीक है, अब देखो, find angle X, Y, Q, आपको कौन सा angle निकालना है, X, Y, Q, X, Y, Q, यह angle तो आपने निकालना है, ठीक है, एक पार्ट का यह है, दूसरा पार्ट, reflex angle Q, Y, P, एक reflex angle है, Q, Y, P, यह नहीं है, यह वाला नहीं है, it is not Q, Y, P, बिल्कि यह reflex angle है, reflex angle आपको मालू मैं, reflex angle, the major of reflex angle lies between 180 degree and 360 degree, तो फिर यह ऐसी होगा, यह हमें आई, निकालना है, Y, Q, Y, P, इस एक reflex angle, ठीक है, अब देखो, देखो, प्रूफ के तरफ आते हैं, ठीक है, देखो, X, Y, Z, माल लीजे, यह जो है, यह, आप माल लीजे, यह यह यहाँ पर नहीं है, ठीक है, Y, Z, जो है, it stands on X, P, ठीक है, therefore, by using linear pair axiom angle X, Y, Z plus Z, Y, P is equal to 180 degree, ठीक है, ray, Y, Z stands on X, P, therefore, angle X, Y, Z plus angle Z, Y, P, Z, Y, P, किसके बराबर होगा, 180 degree, because linear pair axiom, ठीक है, अब X, Y, Z, जो है, X, Y, Z, it is given 64, put the value of 64 in X, Y, Z plus angle Z, Y, P is equal to 180 degree, implies angle Z, Y, P, is equal to 180 degree, minus 64 degree, implies angle Z, Y, P, is equal to 6, by 156 degree, तो यह जो है, देखो, देखो, अब क्या है, यह जो है, Z, Y, P, यह हमारा, 156 degree, ठीक है, देखो, क्योंकि यह जो Y, Q है, it is a ray, which bisectors angle Z, Y, P, तो क्या मैं लेख सकता हूँ, यह angle, और यह angle, दोनों किसके बराबर होगा, हाप, Z, Y, P, ठीक है, क्योंकि Y, Q is the angle bisector, this angle, and this angle is, this angle X, Z, Y, Q, and Q, Y, P, they are equal angles, because Y, Q bisectors angle Z, Y, P, ठीक है, अब देखो, therefore, therefore, यह Z, Y, P, जो है, Z, Y, P, Z, Y, P, किसके बराबर रेकला, 156, तो क्या मैं लिख सकता हूँ, therefore angle, Z, Y, Q, angle, Z, Y, Q, is equal to angle, Q, Y, P, angle, Q, Y, P, is equal to one half of angle, Z, Y, P, Z, Y, P, ठीक है, क्यों, यह दोनों angles जो है, यह दोनों angles जो होंगे नहीं, यह हैं यह angle और यह angle, यह इस angle के half होंगे, ठीक है, क्यों, यह Y, क्यों, इस angle का bisector है, अब देखो, implies, देखो, angle, Z, Y, P, is equal to angle, Q, Y, P, Z, Y, Q है, Z, Y, Q, is equal to angle, Q, Y, P, is equal to one half, इन्टों यह 6, Z, Y, P, Z, Y, P, अभी हम निकाल चुके हैं, 156, ठीक है, It is 116, actually, नहीं, यह 116 के बराबर आ रहा है, यह जो है नहीं, यह angle, It is 116, यह 116 के बराबर आ रहा है, 116 के बराबर आ रहा है, ठीक है, ओके, इसको आप आँ से खुद की, ठीक कीजिए, It is 116, ठीक है, यहां पर कुछी गलती हुई है, ठीक है, 116 है, 116, Is equal to 1, 2, 5 is our 10, 2, 8 is our 16, 58, इसका मातल यह हुआ, यह भी 58 होगा और यह भी 58 होगा, अब देखो हमें क्या निकाल है, नाओ, पहला, पहला एंगल, थाइंगल xyq, एंगल xyq, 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 इस एंगल xyq जो है, यह एंगल xyz plus zyq के बराबर होगा, एंगल xyq must be equal to 64 degree plus 58 degree, which is equal to 122 degrees, नुदा पहला एंगल है, यह लैंगल xy, xyq, इसके बराबर होगा है, 122, ठीके, this complete is the first part of this question, अब रिफ्लेक्स अंगल की तरफ आते हैं, ठीक है, रिफ्लेक्स अंगल, देखो, रिफ्लेक्स अंगल कहा है, ये बिफ्लेक्स अंगल, अब देखो, रिफ्लेक्स अंगल कहा है, रिफ्लेक्स अंगल कहा है, रिफ्लेक्स अंगल क्या है, रिफ्लेक्स अंगल क्या है, रिफ् और हम रिफ्लेक्स एंगल निकाल रहे हैं है रिफ्लेक्स एंगल किसके बराबर होगा यह रिफ्लेक्स एंगल कि यहीज कहा है इस एकॉल टो QYP ये वाला ठीक है तो हमारा reflex angle QYP निकलाएगा therefore reflex angle QYP is equal to 360 degree minus angle QYP QYP which is implies reflex angle QYP is equal to 360 degree minus QYP कितना है यह हम निकल चुके है इट इस 58 degree emphasize that is equal to reflex angle QYP is equal to 8 minus 10 minus 2 0 3 0 2 degrees तो हमारा reflex angle QYP QYP जिसके लिए उसमें कहा था question में यह किसके बराबर निकला है में 302 degrees this completes your 6.1 exercise take care line design angles वैंता है इस कितनी बस्का है थाहatif लिएल क्या funcionempor ! वैंता है झाल